मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सेगमेंट एस्ट्रो स्पेशल, और आज एस्ट्रो स्पेशल सेगमेंट के अंदर हम बात करेंगे शुक्र का मकर राशि में आना, इन छह राशियों को मिलेगा खुशियों का खजाना। जी हाँ, यानी कि शुक्र का राशि परिवर्तन मकर राशि में होने जा रहा है। मेष से लेकर मीन राशि के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आइए इस पर बात करते हैं। खास उपायों के साथ में आपको बताएंगे। शुक्र, जी हाँ, शुक्र को ज्योतिष में दाम्पत्य, प्रेम, कामुकता का कारक माना जाता है। शुक्र आर्थिक लाभ के कारक भी हैं। शुक्र के शुभ और अशुभ प्रभाव से जीवन में सुख, समृद्धि या गरीबी आती है। आकर्षण व कला का कारक भी शुक्र ही है और शुक्र को ही अरुण काल का, अरुणोदय काल का स्वामी माना जाता है। इसे भोर का तारा भी कहा गया है। शुक्र का राशि परिवर्तन ज्योतिष में खास घटना है। शुक्र ग्रह रविवार तारीख 27 फरवरी 2022 को सुबह दस बजकर सैंतीस मिनट पर धनु राशि से मकर राशि में गोचर करेंगे तथा गुरुवार 31 मार्च 2022 को सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट तक मकर राशि में ही रहेंगे। कालपुरुष सिद्धांत के अनुसार शुक्र का मकर राशि में गोचर कमोडिटी और शेयर मार्केट से मंदी मिटाएगा, लोगों के निजी जीवन में मधुरता आएगी, कुंवारों को प्रेम जीवन में सफलता मिलेगी, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में को इससे बड़ा लाभ मिलेगा, देश में सक्रिय राजनीति का माहौल बनेगा। तो आइए जानते हैं कि शुक्र का राशि परिवर्तन मेष से मीन राशि के जीवन में क्या बदलाव लेकर आएगा। साथ ही आपको राशि अनुसार उपाय भी बताएंगे। शुरुआत करता है राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में। शुक्र का गोचर दशवें भाव में होगा, कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी, अधिकारीगण प्रभावित होंगे, कारोबार अनुकूल रहेगा, निंदा करने से बचें, सामाजिक मानहानि के योग हैं, जीवन साथी के से सहयोग मिलेगा, छात्र गंभीरता से पढ़ाई करेंगे। उपाय ये करें कि किसी सुहागन को आटा दान करें। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। शुक्र का गोचर नवें भाव में होगा, भाग्य चमकेगा, जीवन में सकारात्मक बदलाव आएंगे, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, किसी के सहयोग से मुश्किल आसान होगी, लंबी यात्रा का प्लान सफल रहेगा, कला के क्षेत्र के जो छात्र हैं उनको सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि माता लक्ष्मी पर गुलाबी फूल चढ़ाएं। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। शुक्र का गोचर आठवें भाव में होगा, जीवन में उतार चढ़ाव रहेगा, भावनाओं पर काबू रखें, मन में कामुकता की अधिकता रहेगी, अहम को खुद पर हावी न होने दें, संतान पर पूरा ध्यान दें, छात्रों को पढ़ाई लिखाई में परेशानी आएगी। उपाय ये करें कि कन्याओं को मखाने की खीर खिलाएं।
चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। शुक्र का गोचर सातवें भाव में होगा, प्रेम जीवन रोमांटिक रहेगा, जीवन साथी से संबंध सुधरेंगे, जीवन साथी से गिफ्ट भी मिलेगा। सिंगल्स के लिए अच्छे रिश्ते आएंगे, नौकरी में अच्छा प्रदर्शन होगा, दफ्तर में हर कोई सलाह लेना चाहेगा। उपाय ये करें कि शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाएं। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। शुक्र का गोचर छठे भाव में रहेगा, शत्रु सक्रिय होंगे, थोड़ा संभल कर चलने की जरूरत है, लोग षड्यंत्र करेंगे, नौकरी में सफलता के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, अपनी वाणी पर काबू रखें, दाम्पत्य जीवन में पार्टनर से खिन्नता रहेगी। उपाय ये करें कि पूजा घर में चंदन कपूर जलाकर धूप करें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। शुक्र का गोचर पांचवें भाव में होगा, छात्रों के जीवन में रचनात्मकता आएगी, परिवार के बीच लीडर की तरह उभरेंगे आप, आर्थिक स्थिति शानदार रहेगी, व्यवसाय में सफलता मिलने के योग हैं, कारोबार में लंबित परियोजनाएं लागू करेंगे। उपाय ये करें कि शिवलिंग पर सफेद चंदन से त्रिपुंड बनाएं। सातवीं राशि तुला यानी कि लियो की बात करेंगे। शुक्र का गोचर चौथे भाव में होगा, जीवन में सुख बढ़ेगा, रिश्तों में सकारात्मकता आएगी और रिश्तों में सकारात्मक बदलाव भी आएंगे, घर में खुशियों का माहौल रहेगा, नया वाहन खरीदने के योग हैं, दफ्तर में काम करने की क्षमता बढ़ेगी, शत्रु व विरोधियों पर हावी रहेंगे। उपाय ये करें कि चंदन के इत्र का प्रयोग करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। शुक्र का गोचर तीसरे भाव में होगा, संगीत में रुचि बढ़ेगी, जीवन साथी के कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, जीवन साथी को कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, कुंवारों को मनचाहा साथी मिलेगा। कार्य क्षेत्र में कड़ी मेहनत के बिना सफलता नहीं मिलेगी। छोटी दूरी की यात्राओं के योग हैं। उपाय यह करें कि नियमित रूप से सूर्यदेव को जल अर्पित करें। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। शुक्र का गोचर दूसरे भाव में होगा, धन संचार बढ़ेगा, बैंक बैलेंस में इजाफा होगा, खर्चे भी बढ़ेंगे, घर में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, भाषा व आचरण से समाज को नई पहचान बनेगी आप, आपकी। प्रेमी आपके प्रति बहुत आकर्षण महसूस करेगा। उपाय ये करें कि किसी सुहागन को गुलाबी कपड़ा भेंट करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। शुक्र का गोचर पहले भाव में होगा, शारीरिक क्षमता में वृद्धि होगी, प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, दाम्पत्य में मनमाफिक फल मिलेंगे, आर्थिक पक्ष मजबूत होने के योग हैं, कला और सौंदर्य के क्षेत्र से जुड़े लोग अच्छा प्रदर्शन करेंगे। उपाय ये करें कि नाभि पर चंदन का इत्र लगाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। शुक्र का गोचर बारहवें भाव में होगा, विलासिता में वृद्धि होगी, परिवार पर खर्च बढ़ेगा, कारोबारियों को विदेश से लाभ होगा, लंबी दूरी की यात्रा के योग हैं, व्यवसायिक यात्रा के योग हैं, गुप्त शत्रुओं से बचकर रहें, स्वास्थ्य को लेकर सतर्क रहें। उपाय ये करें कि ओम शुम शुक्राय नमः इस मंत्र का जाप करें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। शुक्र का गोचर ग्यारहवें भाव में होगा, कारोबार में धन लाभ होगा, कार्यक्षेत्र में विस्तार के योग हैं, सभी इच्छाएं पूरी होंगी, दाम्पत्य व प्रेम जीवन रसिक रहेगा, पारिवारिक जीवन शानदार रहेगा, संतान को सामाजिक सम्मान मिलेगा। उपाय ये करें कि गुलाबी फूल जो है वो गंदे नाले में बहा दें। तो दोस्तों ये था शुक्र के राशि परिवर्तन का राशिफल।
और हमने आज बात करी शुक्र का मकर राशि में आना किन छह राशियों को मिलेगा खुशियों का खजाना। और ऐसे ही स्पेशल एपिसोड्स लेकर हम आपसे कल फिर मुलाकात करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहें channel Kamal Nandlal, YouTube, Facebook और आईजीटीवी नेटवर्क पर। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।